नमस्ते, मैं doctor Vijay Kumar Mane, MD homeopathy, founder chairman modern homeopathy private limited. आप सभी लोगों को पता है कि जो बीमारियां लाइलाज बताई जाती है वो सभी बीमारी को मॉडर्न होम्योपैथी में उपचार होता है और वो ठीक भी हो जाती है। उसका विथ एविडेंस हम बता सकते हैं, विथ टेस्टिमोनियल और पेशेंट के reports before treatment, during treatment, after treatment, उसमें पता चलेगा कि ये बीमारी पूरी तरह ठीक होती है। आज हम बात करने जा रहे हैं ब्रोंकियल अस्थमा के बारे में। ब्रोंकियल अस्थमा ये बीमारी बड़े पैमाने पे छोटे बच्चों में होती है और वो बीमारी के लिए कोई कन्वेंशनल treatment नहीं है, इसलिए वो एडल्ट और ओल्ड एज तक वो चली जाती है। लोगों को लाइफ लॉन्ग उसके लिए दवा लेने की ज़रूरत पड़ती है और वो बीमारी चली नहीं जाती। उसे परिणाम स्वरूप लोगों की जो फेफड़े हैं वो भी खराब हो जाती है, इसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल लंग disease, उसको भी इरिवर्सिबल बोला जाता है। लेकिन मॉडर्न होम्योपैथी के पास ऐसा देखा गया है कि अस्थमा तो ठीक ही होता है, लेकिन जो इंटरस्टिशियल लंग disease नाम की बीमारी जिसमें फेफड़े खराब होते हैं वो बीमारी भी ठीक होती है, ऐसा पिछले उनतीस साल का हमारा तजुर्बा बता देता है। ऐसे बहुत से पेशेंट अपने पास है जिनके टेस्टिमोनियल्स है, reports before treatment, during treatment, after treatment reports है, हम कभी भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये ब्रोंकियल अस्थमा जो बीमारी है, मैंने ये पाया है छोटे-छोटे बच्चे में बारंबार सर्दी होना, खांसी होना, बुखार आना, ऐसे लक्षण दिख जाते हैं और तब उनको anti allergic medications, conventional medications, antipyretic मतलब ताप की दवाएं, सर्दी की दवाएं, खांसी की दवाएं और बुखार की दवाएं, इससे ट्रीट किया जाता है, उसके साथ एंटीबायोटिक दिया जाता है। उसे परिणाम स्वरूप जो सप्रेस की हुई जो कोराइजा या कोल्ड है या सर्दी है, उसके परिणाम स्वरूप बच्चों में क्या होता है, जो सर्दी नीचे जाती है, ट्रैकिया में जाती है और ट्रैकिया से नीचे ब्रोंकस में जाती है और ब्रोंकस में सूजन आ जाता है, उसका शोथ होता है और तब लोगों में ब्रोंकियल अस्थमा पैदा होता है छोटे-छोटे बच्चों में। तो अस्थमा ट्रीट करने के लिए जो दवाई दी जाती है उसमें एंटी एलर्जिक दवाई है, बुखार के लिए दवाई है और जो ब्रोंकोडायलेटर दिए जाते हैं उससे बीमारी ठीक नहीं हो जाती या एंटीबायोटिक से बीमारी ठीक नहीं हो जाती, बीमारी बढ़ जाती है और वही पेशेंट को लाइफ लॉन्ग ब्रोंकियल अस्थमा की बीमारी आ जाती है, उसको लाइफ लॉन्ग दवा लेने की नौबत आती है। इसलिए कन्वेंशनल लोग बोलते हैं कि अस्थमा ठीक नहीं होता, लेकिन मॉडर्न होम्योपैथी के उपचार के साथ अस्थमा पूरी तरह जाता है, ये हमने देखा है। अस्थमा के रुग्णों में, छोटे बच्चों में जब सीजनल वेरिएशंस होता है, चेंज होते हैं, तब ये बीमारी हो सकती है। दूसरी बात है पोल्यूशन, पोल्यूशन की वजह से भी बीमारी हो सकती है। कुछ लोगों में जो परागकण होते हैं फूलों के, उससे होता है। कुछ लोगों में डस्ट की एलर्जी होती है, डस्ट से भी होता है। ठंडा खाने से भी, आइसक्रीम या कोल्ड ड्रिंक खाने से भी ये बीमारी बढ़ जाती है या शुरुआत होती है, ऐसे दिखता है। एडल्ट में जो लोग मेट्रोज में रहते हैं जहाँ पोल्यूशन बड़े पैमाने पे होता है, वहाँ जो वाहनों का जो धुआं है उसकी वजह से भी लोगों में अस्थमा की बीमारियां बड़े पैमाने पे दिख जाती है। या वैसे लोगों में स्पेशली मेट्रो सिटीज़ में, मुंबई, पुणे जैसे या दिल्ली जैसे लोगों में इंटरस्टिशियल लंग disease या फुफ्फुस खराब होना या फेफड़ा खराब होना, ये बीमारी भी बड़े पैमाने पे दिखती है। छोटे-छोटे बच्चों में बारंबार बुखार आना, सर्दी आना, खांसी होना, वेट लॉस होना, खाना कम जाना, बड़े पैमाने पे बुखार के बाद पसीना आना, वेट लॉस होना, ये लक्षण छोटे बच्चों में दिख जाते हैं। बारंबार सांसें फूलती है। जब वेदर चेंज होता है, मतलब समर सीजन जाके समझो रेनी सीजन आएगा, रेनी जाके ठंड शुरू हो जाएगी, तब ये बच्चे बड़े पैमाने पे बीमार पड़ते हैं। तो डायग्नोसिस करने के लिए बुखार के लिए कुछ टेस्ट करना, खून की जांच करना और चेस्ट एक्सरे करना, यही प्रमुख डायग्नोस्टिक टूल है। treatment के बारे में कन्वेंशनल treatment में जैसे बताया वैसे ब्रोंकोडायलेटर वगैरह दिए जाते हैं, लेकिन वो बीमारी ठीक नहीं होती। Modern homeopathy में उसके लिए हमने पर्टिकुलर treatment डेवलप किया है। Modern homeopathy की treatment लेने के बाद धीरे-धीरे अस्थमेटिक अटैक आना कम हो जाता है, वो ब्रोंकोडायलेटर हम कम करके बंद करते हैं और कुछ महीनों के या सालों के बाद वो कन्वेंशनल treatment लेने की जरूरत नहीं पड़ती। जो बार-बार सर्दी आती है वो भी बंद हो जाती है। उसका प्रिवेंशन करने के लिए अच्छी जगह रहना चाहिए जहाँ पोल्यूशन ना हो। अगर टेंडेंसी होती है धुआं या धूल से बीमारी होती है या परागकण से होती है, तो उसको टेंडेंसी भगाने के लिए Modern homeopathy के पास प्रिवेंटिव treatment भी है। प्रिवेंटिव treatment लेने के बाद ये बीमारी पूरी तरह या टेंडेंसी पूरी तरह चली जाती है, ऐसा हमने पाया है।